Hello everyone, welcome to FRIENDS ACADEMY. So hoping कि आपका पढ़ाई बहुत ही अच्छे से चलता रहेगा। साल भर जो आपने मेहनत किया है, जो एफर्ट लिया है, आज फाइनली उसका टाइम आ चुका है कि उसको ऑन पेपर इंप्लीमेंट कर दें। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको थैंक यू सो मच कहना चाहता हूं दिल से, बिकॉज आप लोग का प्यार मुझे कमेंट बॉक्स में दिखता है। जितना भी कमेंट आप लोग करते हो ना, वो सब मैं पर्सनली देखता हूँ और पर्सनली मैं रिप्लाई देता हूँ, और मुझे बहुत अच्छा लगता है कि फाइनली बच्चे लोग को फ्री ऑफ कॉस्ट एक बहुत ही अच्छा एजुकेशन में डिलीवर कर रहा हूँ। तो thank you so much, love you all. चलो आज हम लोग देखते हैं मैथ्स पेपर पैटर्न। जैसे कि साल भर आपने मैथ्स के बारे में कुछ ना कुछ तो सीखा है, कुछ ना कुछ सुना है, देखा है। डेरिवेटिव में डीएक्स होता है, इंटीग्रेशन में नागिन जैसा सिंबल होता है। यस, डिफरेंशियल इक्वेशन में डेरिवेटिव और इंटीग्रेशन का मिलावट होता है, प्रोबेबिलिटी में पी ऑफ एक्स होता है। यस, कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ तो सीखा है ना। जैसे तेरे माइंड में एक फियर है कि मेरा पढ़ के नहीं हुआ है, पता नहीं चल रहा है, ये पढ़ रहा तो ये भूल जा रहा हूँ, ये पढ़ रहा तो ये भूल जा रहा हूँ। बच्चा ये तेरे साथ अकेले नहीं होता है। जब मैं स्टूडेंट था तो मेरे साथ भी होता था, इवन दो हर एक इंसान के साथ होता है, तो टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। आपने जो पढ़ा है उसको एक सिस्टमेटिक करके रखो, एक पेपर में लिख के रखो, शॉर्ट नोट बनाना चालू करो। शॉर्ट नोट प्रोबेबिलिटी में जितना चीज सीखा है उसको एक शॉर्ट में, एक इतने छोटे से चिंटुकले आइटम में लिख के रखो। एक पेज आता ना डायरी, उसमें लिख के रखो, इनफ है। जैसे डेरिवेटिव में छोटा मोटा फॉर्मूला लिख के रखो, ये आया तो ऐसा करूंगा। इंटीग्रेशन में टाइप पहचानना मुश्किल होता है तो लिखो ना टाइप, टाइप लिखो। Pair of straight line, trigonometry function में बहुत छोटे छोटे आइटम है, आराम से डील होता है। चलो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले टोटल अपने पास मैथ्स में पंद्रह चैप्टर है। पंद्रह में से पंद्रह चैप्टर करना जरूरी नहीं है in order to get what full marks. अस्सी में से अस्सी लाने के लिए पंद्रह में से पंद्रह चैप्टर करना जरूरी नहीं है। बट स्टिल अगर आप लोग यहां पर देखो, मैंने लिखा एटलीस्ट ट्वेल्व चैप्टर्स, इसका मतलब आप लोग तीन चैप्टर स्किप कर सकते हो। लेकिन मेरी बात याद रखना, तीन चैप्टर जो स्किप कर रहे हो उसका एटलीस्ट बेसिक्स पता होना चाहिए। ऐसा क्यों? अगर आउट ऑफ चाहिए तो अस्सी में से अस्सी चाहिए, सौ में से सौ चाहिए, तो अगर आप लोग स्किप कर रहे हो तो तीन चैप्टर अगर जो स्किप कर रहे हो उसका बेसिक्स एटलीस्ट पता होना चाहिए। ठीक है, इतना चीज समझ गए। लेकिन अगर सौ में से एटी प्लस, एटी फाइव प्लस चाहिए तो मेरी, मेरी बात सुनना, मेरी बात सुनना, तुम लोग को बारह चैप्टर भी नहीं, सिर्फ दस चैप्टर करना है। अगर एटी फाइव या एटी फाइव के आसपास चाहिए तो दस चैप्टर में हो जाता है। अभी देखो मैं यहाँ पर पेपर पैटर्न के थ्रू एक्सप्लेन करता हूँ कि हाँ दस चैप्टर में भी काम हो सकता है। लेकिन अगर रिस्क क्यों लेना, जिसको सौ में से सौ चाहिए वो पंद्रह के पंद्रह चैप्टर करो, लेकिन सौ में से अगर एटी फाइव प्लस नाइन्टी तो दस बारह चैप्टर कर लोगे तभी भी काम होता है। देखते हैं यहाँ पर देखो, यहाँ पर टोटल अपने को जो पेपर आने वाला है एक सौ बारह मार्क्स का आने वाला है। अगेन मैं रिपीट कर रहा हूँ, एक सौ बारह मार्क्स का आने वाला है। सर अस्सी मार्क्स का पेपर होता है ना, देख बीस मार्क्स अपना प्रैक्टिकल एग्जाम, बचा कितना अस्सी मार्क्स, सौ मार्क्स का ओवरऑल होता है। बीस में से बीस तो मिलता ही है अगर अच्छा रैपो बना के रखा है टीचर के सामने तो। सामने वाले से अगर तूने आर्ग्यूमेंट किया लाइफ में तो समझ लेना कि तेरे को सोलह सत्रह ही मिलेगा। लेकिन हमेशा मैडम ने जो बोला वो तुमने किया, तो इसका मतलब बीस में से बीस मिलने का चांस बढ़ गया है। <laughs> ये चीज़ याद रखना। चलो अस्सी मार्क्स का बाइफर्केट करता हूँ, मतलब ये अस्सी मार्क्स तुम्हारा बोर्ड का पेपर में आएगा। लेकिन अगर तुम लोग पूरा मार्क्स कैलकुलेट करोगे ना तो बोर्ड में जो पेपर आता है वो एक सौ बारह मार्क्स का आता है। दिखाता हूं मैं, चलो यहाँ पर तो ये एटलीस्ट अगर बारह चैप्टर करते हो तो एटी फाइव प्लस आ सकता है, और पंद्रह में से पंद्रह चैप्टर करते तो सौ में से सौ भी आ सकता है। चलो स्टार्ट करते। यहाँ पर स्मार्ट वर्क करो, गधा वर्क तो गधा भी करता है, कितना सिंपल है। <laughs> देखो चार सेक्शन में डिवाइड होता है, section A, section B, section C, section D. सबसे आसान अगर कुछ क्वेश्चन होता है ना वो सेक्शन सी और सेक्शन डी से होता है। ये क्या बात करो, हाँ सेक्शन सी तीन मार्क्स का एक क्वेश्चन होता है और सेक्शन डी चार मार्क्स का एक क्वेश्चन होता है। मेरी बात सुनो ध्यान से, मैंने बोला सेक्शन सी तीन मार्क्स का होता है, सेक्शन डी चार मार्क्स का। इजी है, सी तीन, डी चौथे नंबर पे तो चार मार्क्स, बहुत सही। इसमें टोटल काउंट करो कितने क्वेश्चन आ रहे हैं। देखो एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ दस ग्यारह बारह, बारह क्वेश्चन है। बारह में से बारह, एक क्वेश्चन तीन मार्क का है, एक क्वेश्चन तीन मार्क का है, तो तीन मार्क का मतलब, अ, ये ट्वेल्व थ्री जा, अ, ट्वेल्व थ्री जा थर्टी सिक्स, तो पूरा ये थर्टी सिक्स मार्क्स का ऐसा नहीं है। मेरी बात सुनना, मैंने बोला ना थर्टी सिक्स कुछ एक्स्ट्रा है यहाँ पर सुन। तुम लोग को अटेम्प्ट, अटेम्प्ट एनी एट कितना करना है, attempt any eight, any eight out of what twelve, ये समझा बच्चा, मतलब बारह में से कोई भी आठ करना है। यस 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 यस, बारह में से कोई भी आठ करना है तब तो आ जाएगा। चार क्वेश्चन जो समझ लो तीन चैप्टर ऑप्शन में रखा है, उसमें से खुदा ना खास्ता आ गया रहेगा तो हटाना उसको, बाकी सब चैप्टर तो अच्छे से किया हो ना एकदम कड़क। अच्छा ये भी लिखता हूँ कड़क फॉर्म में, कड़क होना चाहिए, मालूम पड़ा ऊपर ऊपर से देख क्या है कड़क फॉर्म। हाँ जो तीन चैप्टर स्किप किया है ना उसका बेसिक्स पता होना चाहिए, मैंने बोला छोटे मोटे पता होना चाहिए क्या है क्या नहीं। क्यों मालूम है आप लोग को, मैं बताता हूँ, रिस्क नहीं चाहिए, मैं बताऊंगा। मैंने बोला ना तीन जो चैप्टर बचा है उसका बेसिक्स वगैरह पता होना चाहिए, छोटा मोटा एमसीक्यूज वगैरह। एमसीक्यूज को तो किसी का मत छोड़ना, पंद्रह का पंद्रह चैप्टर का करके जाना, ये समझा। अब काउंट करो, थ्री मार्क्स, थ्री एट जा ट्वेंटी फोर मार्क्स, मतलब टोटल यहाँ पर ट्वेंटी फोर मार्क्स का दिख रहा है आप लोग को छत्तीस है, लेकिन छत्तीस में से प्लीज ये पटेलीगिरी करना नहीं कि नौ क्वेश्चन करूंगा तो यहाँ पर ट्वेंटी सेवन मार्क्स हो जाएगा, नहीं ऐसा कुछ नहीं है, आठ ही काउंट होएगा तो कुछ भी कर, एक में कम है एक में ज्यादा है तो ज्यादा वाला मार्क्स को इंक्लूड किया जाएगा, समझ पा रहे हो ये चीज। लेकिन प्लीज पटेलीगिरी करो मत, पहले डिसाइड कर लो कि आठ क्वेश्चन कौन सा डील करना है, समझ पा रहे हो। फिर हाँ लगा आठ क्वेश्चन सॉल्व करते टाइम अगर तुम लोग को लगा कि बच्चा सर मेरा इधर कुछ ना कुछ लफड़ा है, तो प्लीज आप लोग एक दो क्वेश्चंस बैकअप के लिए करो, बैकअप, बैकअप के लिए मैंने बोला। चलो let it be, मैं बताता हूँ। यहाँ पर मैंने बोला जो इजी पहले उसके बारे में बात करो। सेक्शन सी में मेन क्वेश्चन नंबर फाइव से क्वेश्चन नंबर सिक्स, ट्वेंटी सिक्स तक लगाता है, इसमें से बारह में से आठ क्वेश्चन डील करना है। सेक्शन डी चार मार्क्स का एक क्वेश्चन, अगेन एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, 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 एक क्वेश्चन चार मार्क्स, आठ क्वेश्चन एट फोर से थर्टी टू, नहीं ऐसा कुछ नहीं, मेरी बात सुन। यहां पर है ना, यहां पर देखो अटेम्प्ट, यहां पर भी लिख देता हूं अटेम्प्ट एनी फाइव। क्या बोला मैंने? Attempt any five, any five, कितने में से? आठ में से। यस, आप लोग पहले पांच क्वेश्चन डिसाइड करो, पांच क्वेश्चन डिसाइड करो। यस, मिलता टाइम मिलता, मैं बताऊंगा कैसे करेंगे। ये समझा, आठ क्वेश्चन डील करना बारह में से, इसमें से आठ में से पांच क्वेश्चन डील करना है। एक क्वेश्चन कितने मार्क्स का? चार मार्क्स का है। तो यहां पर पांच, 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 हाँ पांच देखो, आठ मत देखो, फाइव फोर से ट्वेंटी मार्क्स, ट्वेंटी मार्क्स कैसे हुआ मालूम पड़ा ना? पांच ही करना है, एक क्वेश्चन का पांच मार्क्स, हाँ, चार मार्क्स, एक क्वेश्चन का चार मार्क्स है, ये याद रखा। फाइव फोर सा ट्वेंटी मार्क्स। आप लोग डिसाइड करो। और एक सच्ची बात बताता हूं, ध्यान से सुनना। आप लोग जब अच्छा इसका भी बात कर लेता हूं फिर बात करूंगा। सेम सेम कितना क्वेश्चन है देखो, सेक्शन बी दो मार्क्स, बी अरे कितना इजी है, सेक्शन सी तीन मार्क्स, सेक्शन डी चार मार्क्स, सेक्शन बी दो मार्क्स, मतलब ये वन मार्क का आएगा। सबर रख, मेरी बात सुन, यहां पर घाई मत कर। अटेम्प्ट, यहां पर भी अगर काउंट करोगे ना तो टोटल बारह क्वेश्चन दिखेगा। मेन क्वेश्चन नंबर थ्री से main question number fourteen, attempt any what, any eight out of what twelve. देखो बारह क्वेश्चन में से आठ करना है, बारह में से आठ करना है। सोचो जो तीन चैप्टर तुमने स्किप किया था ना, उसमें से भी अगर आ गया रहेगा तो स्किप कर दो ना उसको। हाँ उधर ही जगह पे, उधर स्किप किया, इधर भी स्किप कर देने का। बेसिक्स में से आ गया तो अच्छी बात है, नहीं आया तो कोई गम नहीं। मेरी बात सुन, बोल इतना क्लियर होगा, इतना क्लियर हो गया। लफड़ा कहां पर होता है? यहां पर होता है। मेरे, मेरी बात सुनना सिर्फ। अच्छा कितना मार्क्स हो गया ये? दो मार्क का एक क्वेश्चन है, ये ऊपर वाला काउंट करना, ऊपर वाला बारह में से बारह, मालूम पड़ा बारह में से बारह किया, हर एक का दो दो मार्क्स काउंट किया, चौबीस मार्क्स काउंट कर रहा है। भाई इसका वेटेज ही सोलह मार्क्स का है, तो चौबीस क्यों काउंट कर रहा मेरी जान? यहां पर सुन, तो टोटल कितना हो गया? सिक्सटीन मार्क्स। यहां से कुछ लफड़ा नहीं होएगा, तुम लोग सच बता रहा हो, अगर बारह चैप्टर करोगे ना यहां पर कुछ लफड़ा नहीं होएगा। मतलब ये देखो, ये सोलह, ये चौबीस, ये बीस, पूरा का पूरा मिल सकता है तुम लोगों को जितने मार्क्स का यहाँ पर आउट ऑफ मिल सकता है। आउट ऑफ मैंने बोला जितना लिखा है यहाँ पर ट्वेंटी फोर, यहाँ पर कितना हो गया ये, ये हो गया फोर्टी फोर, फोर्टी फोर और ये साठ तो हो गया, साठ मार्क्स तो इधर हो, मतलब साठ मार्क्स तो ऐसे मिल गया, और बीस मार्क्स तो प्रैक्टिकल वाला दे रहा है, अस्सी तो हो गया। <laughs> अरे यार बारह, बारह चैप्टर में भी अस्सी से काम हो रहा है, अस्सी मार्क्स आ रहा है। अरे देखो अब इधर आ, इधर आ, क्वेश्चन नंबर वन। अच्छा जैसे सेक्शन है लोगों को लग रहा है वन मार्क, हाँ बहुत सही सोच रहा है, लेकिन इसमें मेन क्वेश्चन नंबर वन है, मेन क्वेश्चन नंबर टू है। मेन क्वेश्चन नंबर टू जो होता है ना, वेरी शॉर्ट आंसर होता है। यस, ये वन मार्क का ईच होता है, कोई ऑप्शन नहीं, यहीं पर लफड़ा है। लफड़ा क्यों मालूम है? समझो जो तीन चैप्टर तुमने छोड़ा उसमें से अगर कुछ क्वेश्चन आ गया तो लफड़ा हो जाएगा। अरे समझ पा रहे हो नहीं, क्योंकि ऑप्शन नहीं दिया ना बच्चा। यस, इसलिए सेक्शन है थोड़ा टिपिकल होता है। आप लोग इसको देख के ना अपना कॉन्फिडेंस मत गिराओ, उल्टा कॉन्फिडेंस बढ़ाओ, क्योंकि कुछ एक घंटे बाद है ना अपने आप माहौल बनता है। एमसीक्यूज भी तो है, फिर आजू बाजू देखने का अपने दोस्त लोग दिख रहे हैं या नहीं दिख रहे, अगर दिख रहे हो तो अच्छी बात है, फिर वही पहले का दूसरा, दूसरे का पहला, वही माहौल बन जाता है अपने आप। अरे स्टार्टिंग में टीचर लोग के सामने नहीं, स्टार्टिंग में क्या होता है तुम लोग कॉपी करोगे फंस जाओगे। एक घंटे बाद है ना वो सुपरविजन भी थोड़ा ऐसा ऐसा हो जाता है। तुम लोग थोड़ा माहौल बनने देना। एक घंटे बाद स्टार्टिंग में जोश में रहते हैं सुपरविजन, कॉपी नहीं करने का रे, कॉपी नहीं करने का, जोश में रहते हैं। अरे जोश ठंडा होता है। स्टार्टिंग में मैंने बोला ना एक से डेढ़ घंटा रुकना, सबर जो आ रहा है कर, <laughs> मुझे मालूम नहीं आ रहा है, ये मेरी बात सुनना। सर आपने बोला दोस्त के भरोसे, साला दोस्त मेरे खुद भरोसे बैठा हुआ है, <laughs> तो तेरे फंसने का चांस ज़्यादा हो गया। थोड़ा रुक, आजू बाजू है ना दोस्ती बनाना चालू कर, दोस्ती बनाना चालू कर, ये चीज़ याद रखना। हाँ हाँ, टॉपर लोग से दोस्ती बना, उसको बोल बाहर में वड़ा पाव खिलाऊंगा, भजी पाव खिलाऊंगा, भाई तू मेरे साइड एक दो बार देखना जरूर, एक दो बार देखना, फटाफट सिर्फ ऐसा ऐसा करते रहना, मैं लिख दूंगा। अरे इसका ऑप्शन लिखना ईजी होता है, चौथे का सॉल्व करके दिखाने का नहीं, चौथे का समझो A B C D, C option है, समझो सी लिखा, सी में लिख दिया यहाँ पर principal solution sine theta is equal to जो भी लिखा, sine theta is equal to two by three, ऐसा कुछ आंसर आ गया समझ लो। तो याद रखना एमसीक्यू सॉल्व करने का भी तरीका होता है, ऑप्शन के साथ उसके अंदर जो डेटा दिया रहेगा ना वो भी लिखना, क्या बच्चा, एक्सप्लेन करने की जरूरत नहीं है। अच्छा एमसीक्यू यहाँ पर वन मार्क का नहीं होता है, कॉमर्स वाले को वन मार्क का होता है, अपने को दो मार्क का एक होता है, और बहुत ही सिंपल सिंपल क्वेश्चन आता है। ये देखो, अच्छा ये देखो चार मैंने लिखा, चार में बताता हूँ, दो मार्क का एक एमसीक्यू टोटल है यहाँ पर आठ एमसीक्यूज, देखो आठ एमसीक्यूज, कोई ऑप्शन नहीं है, तो टू एट ज़ा सिक्सटीन मार्क्स, मतलब ये समझ गया सोलह चार सोलह चौबीस बीस। देखो इसमें तकलीफ नहीं आने वाला, इसमें तकलीफ नहीं आने वाला, इसमें कमजोर से कमजोर बच्चे को भी तकलीफ नहीं आएगा। सर एक बात बताओ, मेरे दोस्त पे मेरे को भरोसा है, वो इसका उसको भी नहीं आएगा। अरे फिर अक्कड़ बक्कड़ बम्बे बोल करने का नहीं, नहीं कंसेप्ट सीखा ना तूने, बारह चैप्टर किया है, बारह में से नसीब रहेगा तो हो सकता है पाँच छः उसमें से आए, और जो स्किप किया उसका मैंने बोला ना एमसीक्यूज कर, तो टेंशन क्यों लेना, बेसिक्स क्लियर है, बेसिक्स का ही क्वेश्चन आता है। जैसे कि यहां पर मैं बताता हूं, मेजरली ये सेक्शन ए में एडजॉइंट पूछते हैं, एडजॉइंट, एडजॉइंट, कोफैक्टर, समझ लो ये बेसिक बेसिक क्वेश्चन, नेगेशंस वाला क्वेश्चन लॉजिक वाले चैप्टर में से, कॉन्वर्स इनवर्स, ये समझ लो कॉन्वर्स इनवर्स कॉन्ट्रा पॉजिटिव, यही छोटे मोटे आइटम पूछते हैं। इसमें से बाइनोमियल में से आता है क्वेश्चंस, आप लोग देखोगे बाइनोमियल में से आता है, प्रोबेबिलिटी में से आता है, समझ पा रहे हो, probability, distribution, order and degree, ये सारे मटेरियल इसमें से दिखोगे आप लोग। और भी है, मैंने सब नहीं बताया रे बच्चा, मैंने तो मालूम पड़ा इतना ही करके जा, मैंने बोला इसका ही छोटा मोटा ऑर्डर एंड डिग्री तो देख के आता है, इसमें से इसमें जो दिख रहा ना यही आता है घूम फिर के। नेगेशंस देख लेना, लिख लेना, नेगेशंस को ड्वेल, ये सब, ये छोटा मोटा आइटम जो पड़ा है ना इसमें आता है। स्विचिंग वाला अगर लॉजिक कर रहे हो तो स्विचिंग वाला इसमें से इसमें से आता है। एक सच्ची बात बताओ आप सर, ऐसे क्या बोलने वाले हो बताओ, मुझे ये लगता है कि आप लोग है ना इसको पहले उड़ा सकते हो। कैसे सर? मेरी बात सुन, मैंने एक इंपॉर्टेंट थियरम लिस्ट बताया, यस इसी वीडियो के बारे में बात हो रहा है। दस से चौदह मार्क्स का थियरम्स आता है सिर्फ, दस से चौदह मार्क्स, इसमें एक थियरम दिखेगा, इसमें दो थियरम दिखेगा, और इसमें इंटीग्रेशन वाला दिखता है, डेफिनेट इंटीग्रेशन। एक एक वीडियो है फटाफट उड़ा लो, मैंने बोला वहां पर देखने का, और फटाफट चौदह मार्क्स तो हाथ में आ जाएगा। देखो मेरी जान कितना आसान लगे, रहेगा, सोचो कितना आसान रहेगा ये सारी चीजें, समझ पा रहे हो। थियरम्स करके जाओ, थियरम्स करके जाओ, बहुत ही आसानी से अपने को चौदह, दस से चौदह मार्क्स मिलेगा।
और डिफरेंशियल इक्वेशन का पहला एक्सरसाइज ऑर्डर एंड डिग्री। देखो मैं इंपॉर्टेंट के बारे में बात नहीं कर रहा हूँ, नहीं तो आप लोग सिर्फ उतना ही करके जाओगे। कुछ बच्चे बोलते हैं इंपॉर्टेंट बताओ, बच्चा मेरी बात सुन, साल भर जितना मेरे चैनल पे अवेलेबल है वीडियो, द-, 9 से 10 चैप्टर अवेलेबल है, उतना भी कर लेगा तभी भी मोर देन इनफ है। इनडेफिनेट इंटीग्रेशन का अगर तू स्किप कर रहा है तो मेरी बात सुनना, पहला एक्सरसाइज करना और 3.2 बी करके जाना, इनडेफिनेट अगर स्किप कर रहा है तो। लेकिन थियरम्स कोई भी स्किप नहीं करेगा, वेक्टर्स के थियरम्स आना कंपलसरी है। वेक्टर्स का जो लास्ट वाला एक्सरसाइज है ना वो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। लाइन एंड प्लेन का आप लोग एक काम करो, दो अगर मोबाइल रहेगा, एक में वीडियो लगा दो मेरा और एक में पीडीएफ, पूरा पीडीएफ मैंने अपलोड किया वहां पर, तो पीडीएफ देखो, थोड़ा सा बेसिक देखा तो पीडीएफ देख लो, बंद कर दो, टू एक्स पे देखना है ना उसको भी बंद कर दो, ये लो फोर एक्स हो गया, क्योंकि अपन ने पीडीएफ डाउनलोड करके फटाफट समझ लिया। कल अभी तुम लोग का जो माइंड है ना बच्चा, वो बहुत स्पीड में काम करेगा, क्योंकि एग्जाम का टाइम नजदीक है, ये चीज़ याद रखना, उसका फायदा उठा लो, दिमाग का फायदा उठा लो। देखो अपने ही दिमाग का फायदा उठा लो, क्यों सर? क्योंकि आज तक तूने यूज़ नहीं किया था, अब यूज़ करना चालू किया और वो डबल स्पीड में काम कर रहा है। अभी तो लोग सोया था, अब वो जाग गया। चलो ठीक है, यहाँ तक तो क्लियर हो गया। अब तुम लोग को एक मैं पते की बात बोलता हूँ, कौन सा 3 चैप्टर स्किप करना है, पार्ट 1 का या पार्ट 2 का, वो तेरी मर्जी, मैंने जो जो बोला ना वो करके रखना। अच्छा, जब पेपर एनालिसिस करोगे ना आपको मालूम पड़ेगा ये टोटल 8 क्वेश्चन है ना, पहले के स्टार्टिंग के पार्ट 1 से आते, यस पहले के 4 और बाद के पार्ट 2 से आते। हाँ सर सच्ची में, हाँ, तो इसका मतलब 4 4, हाँ यस। इसमें ना छोटा मोटा आइटम आते हैं, कंबाइंड इक्वेशन आता है, आप लोग देखना प्रीवियस ईयर पेपर। अ, अच्छा एक क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, एलपीपी का ना जो चौथा एक्सरसाइज है, मैक्सिमाइज मिनिमाइज, बच्चा करके जाना हो, करके जाना, चाहे दुनिया इधर की उधर हो जाए, वो करके जाना मतलब करके जाना, बोल याद रहेगा तेरे को, करके जाना। और उसके सेकंड एक्सरसाइज में ना फिजिबल सॉल्यूशन करके वो अलग करके जाना। और चौथा एक्सरसाइज बीच का जो वो वर्ड प्रॉब्लम है एक बड़े बड़े, तुम लोग को मालूम है फॉर्मुलेट एलपीपी करके, मेरी बात सुन, तू है ना स्टार्टिंग के 3-4 करके जा, बस स्टार्टिंग के 3-4 बस, वो स्किप कर देना, टेंशन मत ले, भरोसा रख, मैं जो बोल रहा हूँ ना वही करके जाना। चलो यहाँ पर ये पार्ट 1 से आएगा और ये पार्ट 2 से आएगा। अच्छा सर समझ गए हम लोग, हाँ जैसे कि ये देखो ये टोटल 12 क्वेश्चन है, ये पूरा का पूरा जो 6 क्वेश्चन है ना स्टार्टिंग के वो पार्ट 1 से आएगा, हाँ इसी आता है, और ये पार्ट 2 से, पार्ट 2 से। ये देखो स्टार्टिंग के जो 6 क्वेश्चन है पार्ट 1 से, 12 है ना, और ये पार्ट 2 से, पार्ट 2 स्टार्टिंग के जो 4 क्वेश्चन है, 4 क्यों, अरे 8 है ना टोटल, पार्ट 1 और ये पार्ट 2। वाह कितनी अच्छी बात है, अरे यस बच्चा, तो इसका मतलब इसमें से थियरम्स आता है, थियरम्स करके जाना। चलो ये हो गया टोटल मार्क्स। सर आपने बोला था 112 मार्क्स, हाँ मेरी बात सुन, देख जैसे कि 112 मार्क्स कैसे होता है ये बताता हूँ। टोटल 112 मार्क्स का होता है, जैसे कि यहाँ पर टोटल है 12 क्वेश्चंस, 12 क्वेश्चन मतलब इसको 24 मार्क्स बोल सकते हैं अपन, लेकिन लिखना कितना है, 16 मार्क्स का ही लिखना है, मतलब अटेम्प्ट कितना करना 8, समझ में रहो ये 24 मार्क्स का है। लेटेड भी 112 है, भाड़ में जा, मेरे को उससे लेना देना नहीं, मैं सिंपल तरीके से बताता हूँ टोटल कितना है जो अपने को लिखना है।
टोटल सेक्शन ए में देखो 16 और 4, 16 और 4 बराबर है, सेक्शन ए हो गया। सेक्शन बी में 16 मार्क्स का, 16 मार्क्स का। सेक्शन सी में 24 मार्क्स का, 24 मार्क्स का, और ये कितना है 20 मार्क्स का। आप लोग काउंट करो, आप लोग को मालूम पड़ेगा। देखो 10, ये कितना हो गया, काउंट करो, नहीं तो बाद में गाली दोगे, 20 हो गया ना, ये 20 0 यहाँ पर दो, ये देखो 6 8, 80 मार्क्स, 80 मार्क्स का तो पेपर दिख रहा है। अगर एक्स्ट्रा लोगे, इसको 24 मान के चलोगे, इसको, अ, 36 मान के चलोगे, समझ पा रहे हो, एट फोर ज़ा, एट फोर ज़ा थर्टी टू मान के चलोगे तो तुम लोग को मालूम पड़ेगा टोटल 112 हो रहा है। लेकिन लेटेड भी अपने को क्या लेना देना 112 से। तो डेट सीट बच्चा ये वाला प्लीज़ करके जाना, प्लीज़ कोई भी बच्चा थियरम्स को स्किप नहीं करेगा। मैंने एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव का जो लास्ट वाला एक्सरसाइज है ना, लास्ट वाला एक्सरसाइज मैक्सिमम और मिनिमम, वो करके जाओ। जरूरी नहीं कि आप लोग को चार एक्सरसाइज है एप्लीकेशन, जरूरी नहीं कि चारों आना चाहिए तभी चौथा आएगा, मतलब पहले के तीन आना चाहिए तभी चौथा आएगा। आप लोग चौथा वाला करो डायरेक्टली, समझ पा रहे हो। और पहले वाले एक्सरसाइज का अगर टाइम रहेगा तो प्लीज़ पूरा कर लो, मुझे मालूम है टाइम नहीं है, लेकिन स्टिल वीडियो को भगा भगा के करो। बहुत डिटेल में पढ़ाया हूँ बच्चा, जो बच्चे को क ख ग घ ग क भी नहीं आता ना, वो भी मैथ्स सीख सकता है FRIENDS ACADEMY से। प्लीज़ यार, प्लीज़ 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 पढ़ना चालू करो, बहुत कम टाइम बचा है अपने पास, समझ पा रहे हो। जो बचपन में ख्वाब देखा था ना, उसको पूरा करने का टाइम आ चुका है, तो अभी पीछे कदम नहीं बढ़ाना है, यस कदम आगे ही बढ़ाना है, स्लो ही सही कदम आगे ही बढ़ाना है, ठीक है। यहाँ पर तो प्लीज़ इसका स्क्रीनशॉट ले लो। डेट सीट बच्चा, ये शायद मेरा इस साल का HSC 2024 का लास्ट वीडियो होगा, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि मैं आप लोग को वीडियो अपलोड करके डिस्ट्रैक्ट करूं। बहुत सारे चैनल है वन शॉट वीडियो बना रहे, मेरा भी मन कर रहा है, लेकिन मैं नहीं चाहता कि आप लोग को डिस्ट्रैक्ट करूं। आप लोग अपना पढ़ाई चालू करो और दूसरा चैनल भी मिल रहा है तो वहाँ से पढ़ो, बस पढ़ो, कहीं से भी पढ़ो, FRIENDS ACADEMY ज़रूरी नहीं, लेकिन यस मैं जो एक कंटेंट देता हूँ ना वो सबसे बेस्ट देता हूँ, ये मैं प्राउडली बोल सकता हूँ, और मेरे बच्चे खुद बोलेंगे जिन्होंने मुझसे पढ़ा है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तो चलिए bye bye, thank you so much. और ऐसे ही प्यार करते रहना, अपने जूनियर्स को भी सपोर्ट शेयर कर देना, बता देना कि भाई FRIENDS ACADEMY चैनल है, इधर से तू पढ़ाई कर सकता है फ्री ऑफ कॉस्ट, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, bye bye, thank you so much, all the best everyone.